Hello everyone, I am Shilpa and welcome back to the channel The Ultimate Knowledge. आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कुछ ऐसी चीज़ें लेके आई हूँ जिनका आप अपनी डेली लैंग्वेज में इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर अगर आप उनका इस्तेमाल करते हैं तो शायद आप उनका गलत इस्तेमाल करते होंगे। तो चलो अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है I have butterflies in my stomach. Butterflies in my stomach, इसका इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हम बहुत ही ज़्यादा नर्वस फील कर रहे होते हैं, बहुत ही ज़्यादा एंग्शियस फील कर रहे होते हैं, जब हमें किसी चीज़ को लेकर घबराहट हो रही होती है। जैसे कि जब हम एग्ज़ाम्स में बैठने जाते हैं तो उसके लिए हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसका इस्तेमाल एक सेंटेंस में ऐसे करते हैं, I have butterflies in my stomach before the test. मतलब कि जब मेरा टेस्ट होने वाला होता है उससे पहले मैं घबरा जाती हूँ and I have butterflies before my test. Next is let go my hand. अगर किसी ने आपके हाथ को पकड़ा हुआ है तो अगर और, और आपको अपना हाथ छुड़वाना है तो उसके लिए आप उन्हें बोल सकते हैं let go my hand, कि मेरा हाथ आप छोड़ दो। और जो नेक्स्ट मैं आपको बताने चाह रही हूँ, शायद आप उसको ज़रूर गलत बोलते होगे। जब किसी के बाल सफ़ेद हो जाते हैं, शायद आप उन्हें ये बोलते होंगे your hair turn white, पर हम यहाँ पर वाइट का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हमें यहाँ पर ग्रे का इस्तेमाल करने चाहिए। The correct sentence will be your hair turn grey. तो नेक्स्ट टाइम जब भी किसी के बाल सफ़ेद हों और अगर उन आपको उन्हें बताना हो तो आप वाइट का इस्तेमाल मत करिए, आप उन्हें बोलिए your hair turn grey. और अगर आपके और किसी के बीच में कुछ सीरियस मैटर चल रहा है और आपको उन्हें वॉर्न करना है कि आपसे वो दूर रहें, तो आपको उसके लिए बोलना चाहिए don't mess with me, कि मुझसे पंगा मत लीजिए, मुझसे दूर रहिए। उसके लिए आप क्या बोल सकते हैं, don't mess with me. Next है, अगर आपको किसी ने आके अप्रोच किया है और अगर आपको उनसे पूछना है कि तुम्हारे यहाँ आने का पर्पस क्या है, आप यहाँ पर किस लिए आए हैं, तो आप उसके लिए बोल सकते हैं what brings you here. This means what is your purpose of coming here. So for that आप बोल सकते हैं उन्हें what brings you here. Next जो वर्ड है वो है वुड that. आज मैं आपको वुड that का यूज़ करना सिखाऊंगी। देखिए, वुड that का यूज़ हम तब करते हैं जब हमें अपनी कोई विश एक्सप्रेस करनी हो, जब हमें कोई अपनी इच्छा एक्सप्रेस करनी हो जो कि सच हो जाए, लेकिन वो कभी सच हो नहीं सकती, वो उसका सच होना इम्पॉसिबल है। तब हम किसका इस्तेमाल करते हैं, वुड that का। अब आइए मैं आपको इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाती हूँ। एग्जाम्पल है would that all the questions in the exam were easy to answer. अब यहाँ पर क्या है, एग्ज़ाम हो गया है और आप विश कर रहे हो कि काश सारे जो क्वेश्चंस थे वो बहुत आसान होते आंसर करने के लिए। आपने अपनी एक विश एक्सप्रेस करी है जिसको आप चाहते हो कि वो सच हो जाए, लेकिन फ़िलहाल वो होना इम्पॉसिबल है क्योंकि आप एग्ज़ाम दे चुके हो, आप उनके आंसर्स लिख चुके हो। बस आप यहाँ पर क्या कर रहे हो, एक विश कर रहे हो, तो आप उसके लिए इस्तेमाल कर सकते हो वुड that.
I want to give my exam, I want to take my exam. अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप इसमें से किसका इस्तेमाल करते हैं? I know ज़्यादातर जो लोग हैं वो इसमें बोलते हैं I want to give my exams, पर अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप ये गलत इस्तेमाल करते हैं। I want to give my exam नहीं होता, I want to take my exam होता है। अगर स्टूडेंट्स एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो उनको बोलना चाहिए I want to take the exam. जो यहाँ पर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस है वो वर्ड की है कि आपको क्या चूज़ करना है, आपको टेक चूज़ करना है या फिर आपको गिव यूज़ करना है। तो स्टूडेंट्स को हमेशा टेक का इस्तेमाल करना चाहिए। इसका मतलब है कि वो उस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं, जो उनको मिल रहा है वो उस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो नेक्स्ट टाइम से आप कभी भी गिव माई एग्ज़ाम मत बोलिएगा, आप बोलिएगा I want to take my exam. अब सेम एग्जाम्पल टीचर्स पे अप्लाई होता है। टीचर्स क्या बोलेंगे? I want to take your exam या फिर I want to give your exam. Teachers को बोलना चाहिए I want to take your exam. अगर आप टीचर हैं तो आपको बोलना चाहिए I want to give your exam. Give का मतलब है कि यहाँ पर आप उनको उनका जो एग्ज़ाम है, जो क्वेश्चन पेपर है, आप वो उनको प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आप क्या बोलेंगे? गिव योर एग्ज़ाम. आप ये नहीं बोलेंगे I want to take your exam, आप बोलेंगे I want to give your exam. तो नेक्स्ट टाइम से स्टूडेंट्स और टीचर्स कभी भी कंफ्यूज मत होना। जब आप एग्ज़ाम देने जा रहे हो, स्टूडेंट्स बोलेंगे I want to give my exam और टीचर्स बोलेंगी I want to take your exam. I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। जो मैंने आज आपको कुछ कॉमन मिस्टेक्स बताई उनको आप आगे कभी नहीं दोहराएंगे, और जो मैंने आपको कुछ नए फ्रेजेस बताए उनका आप ज़रूर इस्तेमाल करेंगे। तो बने रहिए इस चैनल के साथ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, इस वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिए और नीचे कमेंट ज़रूर कीजिए। मिलते रहेंगे हम ऐसे किसी वीडियो में। Till then bye bye.